कोरोना काल के बाद एक आम व्यक्ति जो है वो प्रकृति के नजदीक जाना चाहता है और प्रकृति के नजदीक जाने के लिए जो किंद्र होते हैं वो है यो किंद्र हो प्राकृतिक चिकित साले हो पंचकर्म किंद्र हो तो वहाँ पर विजिट करना चाहता है एक ऐसा ही केंद्र सीकर के पास है नवलगण के पास है दिनारपूर गाउं में हिश्वरश्टी के नाम से जाना जाता है नाम भी एक अलग ही अध्यात्मिक ता जो है वो भर देता है तो ऐसे ही एक सेंटर में हम आए हैं और जब एंटर करते हैं तो बड़ा प्राकरतिक बातावर्ण हमें देखने को मिलता है यहां पर क्या-क्या सुविधाएं है नेचरोपैथी के हिसाब से हमें क्या-क्या मिल सकता है ऐसा क्योंकि मेरी रूची विशेश रूप से इसमें रहती है योग मैं करवाता हूँ तो ऐ इस मैं आपको भी मिले और ऐसा ही विचार करते हूं हम अंदर चलते हैं तो यह इस वर सिष्टीトी का मुख्य जो है द्रभार है और हमर साथ Allez को संचालित। करने वाले कमलेश जी हमर साथ है तो अब हम अंदर आ चूके हैं और भाईसाब से अब जो है छर्चा करते हैं कि यहाँ के बारे में क्या विशेश ऐसी चिक्चसा है यहां की जो एक आमा आद्मी आना चाहता है और यहाँ क्या प्राकर्तिक चीजे हैं जिनको आप उपयोग करते हैं तो मैं जब बताईए क्या यहां का है और यहां का पूरा परीच्छ जो एक आम आदमी नया है मेरी तरह उसको क्या पता चले कैसे आप बताएगे पहले तो मैं आपका स्वागत करता हूँ इस और सस्टी में धन्यवाद देता हूँ कि तरी नेत्र जैसा एक धार्मिक और राष्ट्रे विचारों का चैनल आज इस और सस्टी में यहां पर आया इस वर सस्टी के बारे में दिक आना हो तो मैं मेरा पूरा जीवन मुंबई में बिता है और यह मेरा पैतरी गाउं है मेरे पर दादा जी के समय की जमीन थी तो समाज से जो पाया उसको वापिस देना इस उद्देश से मैं मुंबई से यह आया और ये इस वर सश्टी कुल 36 भी गा में फैला हुआ एक शेतर है जो गोचर भूमी को लग करके है इसमें मुख्य रूप से जो पहला है इस वर सश्टी प्राकरतिक चिकित्सा योनों संधान सहस्तान जिसमें हम जल चिकित्सा, मर्दा चिकित्सा, अभंग चिकित्सा जिसको म मसाज कहते हैं उसके अल्टरा मोडन हमारे पास फीजियो थेरेपी लेब है और पंचकर्म चिकित्सा का अलग से हमारे पास कॉम्प्लेक्स है उसके अलावा भोजन चिकित्सा के लिए भी हमारे पास बड़ा अनक्षेत्र इसक्षेत्र में है दूसरा जो हमारा प्रकल्प बनकर के तयार है वो है नंदिनी गोशेवा समर्धन एवं अनुसंधान सैंस्तान जिसमें इसमें चे परजाती की 31 गोधन हमारे पास में है उसमें भी विशेश रूप से 18 हमारे पास छोटी बचडियां है जिनको हम तयार कर रहे हैं समाज के लिए और हमारा उसमें ये मान चला रहे हैं लेकिन हमारा गोश अनुसंधान केंद्र है गायों का अनाथ आश्रम नहीं है गोश वावलंबन पर हम काम करते जिसमें 16 तरे की ओशदियां हम गोश आला में इसमें निर्मान करते हैं तीसरा जो है हमारा के है रिशी क्रशी तंत्र मंत्र शोध सैंस्तान जिस जिसमें हम जो हमारी रिशी पद्दती से क्रशी होती थी जिसको हम सनातन संस्कृति कहते हैं पुरातन पद्दती कहते हैं या परमपरागत खेती का तरीका जिसको कहते हैं उसके अपपर हम सोध कर रहे हैं जिसमें हमारे पास चार बगीचे हैं बहुत सारे पोदों के तो इन चारो परकुल्पों की हम समय समय पर आपको परीचे करवाते रहेंगे अभी जो हमारा विशे है वो है प्राकृतिक चिकित साले तो हम चलते हैं वैसा शुरुवात करते हैं चिकित सक परामर्स कक्स है यहां कोई भी बीमार व्यक्ति नहीं आता है हम किसी पेशिंट को यहां भरती नहीं करते हैं यह हमारा साधना इस्तल है यहां पर जो आता है वो स्वास्ते साधक आता है जो अपने स्वास्ते को साधना के माध्यम से टीको करके जाता है हमारे यहां साथक साहयक है जो उसकी साथना में साहयता करते हैं ऐसे हमारे चिकित्सक जो है वो यहां का परिक्षन करते हैं और यहां उनको प्रामर्स देते हैं जैसा हमने पूरो में बताया गोनुसंदान के अंदर में जो ओशदिया बनती हैं यह हमारा उसका पूरा ओशदी का युभा होती हैं तो मुन रुप से किस किस परकार की उज़दियां जो है वह वो आपके द्वर्द पर चीज इसमें से आपको बताना चाहंगा यह गो तक्रारिस्ट हमारी सभी ओस्दिया हैं यह केवल और केवल गो साधकों के लिए और गोशेवकों के लिए अर्गो भक्तों के और उसमें गोतक्र, पांस तरह के लवण, नमग, हरड़, चुरण, अजवाइन, काली मिर्ज, आवड़ा, ये इसके घटक है, और ये पाइल्ज, कर्मी, संग्रणी, अतिसार, अरोची, शोद, बदहजमी, मलत्याग, बगंदर, पाचन, अगनिमगने, पेट के रोगों के ल और गोमुत्र है केवल, और ये आप देखेंगे, दमा, अस्तमा, स्वास, कास, कमजोरी में लाबदाईक है, गोड भी गरम तासीर का होता है गोव मुत्र भी गरम तासीर का होता है दोनों का मिक्सर है तो आप लगबग जो है वो नेचुरल जो चीजें है और गोव मुत्र को ही यूज में लेकि या गो अर्क को या गाइच उतपादन मुख्य रूप से उनी के आधार पे पंच गवे पर बनाते है यह हमारा वाष्पकृत गोमउत्र का अर्क है कि शाएप पूर्ण रूप से और मुख्य रूप से उनी ऐसां वह भी बनाए जाता है वह इस्टील के बरतनों में son की मशिनों में में बना जाता रिकिन लेकिन यहा प्वर पूरी तरह से काच के बूतनों में ये अर्क निकाला जाता यह यह आप देखेंगे बोजन के समय पराता है 9 बज़े से 10 बज़े तक इसकाषेवन करना चाहिए बोजन करने के 45 मिन्ट बाद पानी पिना चाहिए अच्छे पेरिणाम के लिए जैविक अनाजफल सब्जों का शेवन करना चाहिए, ये इसमें ध्यान देने योगे बाते हैं, यदि इसको अधिक लाब्दाई पाना, लाब प्राप्त करना है, तो ये इसके उप्योग है, ये हमारा नयन दारा है, ये भी शर्दपुर्णी में आरी है, लगो 25 दिन बाद, ये शर्दपुर्णी मा के दिन इखटे किये हुए, गोमुतर से ही साल बर तक हम चलाते हैं, तो ये इसमें क्या रहता है, आखों के लिए ये उप्योगी है, इसमें गोमुतर है, शैद है, गुलाब जल्व का मिश्रण है, और ये इसकी विशेश बात है, कि ये आखों का जलन, सामान नेतिया, आखों की सभी बिमारी में काम में आती है, और इसको स्वस्त वेक्ती भी काम में ले सकते है, जो स्वस्त है, उसको परेशानी नहीं होगी, जिसको परेशानी है, उसकी ठी हो जाएगी, ये आप देखेंगे बाल पालरस, इसी तरह का हमारे पास में नारी संजीवनी भी है, जो इसमें स्टोक कतम हुआ है, ये भी गोमुत्र का चंद्रमा, गोमुत्र चंद्रमा अर्क, देश्री खांड, निंबू, सत्थ और सतावरी, इसे निर्मत है, छोटे बच्चों के लिए लाबदाई है, बच्चों के सभी रोगों में जैसे मुंबई में जिसको सरवादिक पसंद किया जाता है, जिसको मंगवाया जाता है, वो है पंचगवे नाशी का ओश्दी, इसमें आप देखेंगे पंचगवे और ओश्दी मिश्री तिसके अंदर है, इसमें पांचों ये है, विशेश रूप से इसमें गाय का घी, और इसक एलर्जी, साइनस, मिर्गी, पार्किसन, यादास्त का कमजोर, खर्राटियाना, शीरदर्द, माइग्रेन, यहों समस्तिक, मानशिक रोगों में उपयोगी, यहनि गले के उपर के जितने रोग हैं, उन सब के लिए यह उपयोगी है, यह हमारी इस और सश्टी में अंदिनी ग से बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, एक अमरत धारा जो लोग घर पर भी तियार करते हैं, इनोंने भी तियार करें, क्या यह क्या काम आएगी सिर्दर्द और उल्टी दस्त में, यह जो चीज है, यह जेब में रखने वाली चीज है, इसका सबसे बड़ा फायदा है, आ आप दो चमच में डालिये दो बून, और पी जाई आपको पेट में आराम देगा, यह फास्ट रिलिफ जो है, इंस्टंट रिलिफ देने वाली है, अश्रत धारा पहले घर परिवारों में बहुत यूज होता था, घर पर ही बनाते थे, इसमें अजवाइन का सत है, पोदी बताना चाओंगा, हमारे देश में बहुत बड़ी परेशनी है भाषावार परांत बनाने के बाद में, भाषा के करण परांत बनने के करण पूरे देश में भाषा को लेकर के पूरा विवाद हर समय जगडे होते हैं, उसके नकारात्मक परेना बहुत होते हैं, लेकिन उस इसवर, सष्टी और नंदिनी गोशाला के जितने प्रोडक्ट हम बना रहे हैं, उसको हमने ते किया है कि एक उत्तर भारत की भाषा के साथ में, एक दक्षिन भारत की भाषा में भी हम इनको रखेंगे, और इसका प्रतेक्स परिणाम आप हमारी गोशाला के बोर्ड देख सक और उसी उतनी प्राचिन भाषा तमिल भाषा है, जिसका समुरुद्ध साहित्य है, इसलिम ने निश्य किया है कि हमारे यहां पे जो हम चापते हैं, उप्योगी सामगिरी, वो हम हिंदी के साथ में तमले में भी चापते हैं, और इसका प्रतेक्स परिणाम आप हमारे यह देख सकते हैं, जी बहुत सही है, तो यह विचार जो है, बड़ा विचार जब शुरू होता है, तो उसके बाद में धीरे धीरे वटवरक्ष के रूप में वो आ जाता है, तो यहां तमिल और हिंदी, यह दोनों भाषा हैं और इंगलीश का भी सभावेशा है, तो तीनों जो हैं, क्योंकि समझने का जो आधार है, वो भाषा ही है, और भाषा अगर सभी जगह की हो, तो बहुत बढ़िया रहता है, तो यह अच्छा विचार इनों ने यहां पर दिया है, अब आगे चलते हैं, वैसे तो इस वर सश्टी यह प्राकरतिक चिकित्सा ले हैं, लेकिन उसको लग करके, जो पुराने समाहे में हातों से जो इलाज किया जायता था, इसको इस पर सचिकित्सा कहते थे, उसी के जैसी यह फीजियो थेरेपी लेब है, जो आजकल मशीनों के साथ में की जाती है, और फास्ट रिलिप देती है, इसलिए मने प्राकरतिक चिकित्सा का भाग करके, यह हमने अल्ट्रा मोडर्न मशीने यहां रखी हुई है, जो फीजियो थेरेपी यह पूरी लेब हमने सेट अप किया हुआ है, जो काफी रोगों में काफी फाइदे जनक है, तो किन-किन रोगों में आप इस लेब का काम में लेते हैं? यह विशेश कर शरीर की जो जकडन है, मास पेशियों की परेशानी है, हड्डियों की परेशानी है, जोडों के दर्ध हैं, उनके लिए विशेश रूप में इसका उप्योग होता है, और मा आपको बताता हूँ कि यहां आज पास के क्षेतर के CP पेशेंट जिनको जनमजात विकलांगता है, ऐसे ब काफी बच्चे हैं और बुड्डे विक्ति जो हैं, उनके लिए सुईधाजन की आपास में हो गई है, तो कुछ चीजे होती हैं जिनको हर विधा से लिया जा सकता है, ऐसा ही नेच्रोपैती सेंटर यहां पर इनों ने ये फीजियो थरेपी को साथ में जोइंट किया है, ब एक बच्चों का होता है, वह डोक साथ है, इनसे बात करते हैं, किस प्रकार का विजियो थरेपी पे जो है यहां टीत्मेंट देती हैं, इस में हमारे प्राक्रती कर शिक Şuaky's Haalem फीजियो थरेपी का यह फीजियो तेरपी विबाग है, इसके आभ अभी जो टीत्मेंट शनल पुरा अब इसको हुआ नेचु ने तेर्फितिंत लिए हो उता हैं नेचुर्पेठि मनेजमेंट करता हैð योगा मनेज्टमेंट नेयों हैं उत्या चाहित्य जीए मेडिसेन मनेज्मेंट करते हुआ प्योपको नहstrंसा है जी बच्छा से हिंगा शहाझ है से चल बहा रहा है एक सारा किस्यों थोड़ा सा सारा चाहिए तो हमने हम एक सेरेफल फेल्ची जो बच्चे हैं उनको भी हम एक फिर अच्छी रिकवरी दे रहे हैं कम समय में ज्यादा रिकवरी उसमें पैस योगा और अपने नेचरो पैथी और ये फीजियो तरफ सब को मिक चेक बच्चा उनक रम्रेटा को मिका सिरो ठुड़ा में एतजन चणा से बच्चा नाम नीरज में अर वह गये वीप बच्चा है का बच्चों के पेरेंट्स हैं क्या बच्चे को तक्लीफ च्व्म में पारा था अभी कहां अजय कितने तरह पहला है दुनषोंसे के उच घुरौ इस लिते हुड है defioure के साथ है ? टीऑ है टीज पहले टरहा हो से लाती है अजग है है हम भी नहीं ज़ने खेजा करेंगे भी अर नहीं ba नहीं करका है टीक अज़ेट सन लुजना है कि दमतर दुफ़ैटर को है करते हैं अंदर आते हैं तो पंच्वटी हमें नजर आती है क्या है सर यह पंच्वटी यह पंच्वटी यह जो स्वास्ते सादक आते हैं उनके सुबह के लिए व्यायम के लिए और शाम के समय विश्राम और आपसी बाच्चित का इस्थान है जिसमें एक पिपल का वरक्षा है एक वर्ट वरक्षा है एक अशोख है और एक आउला है ऐसे पांच वरक्षों को लेकर के और हमने यह दु यह अरजुन के पेड़ है और अरजुन की चाल जो की हार्ट में काम आती है और इसे चाल भी जो है उतारी जाती है तो यहां पर यह देगी चाल जो है यह होती है अरजुन की चाल जिसको पेड़ से उतारा जाता है और यही जो है उसमें दूद के साथ और इसका अर्क जो ह वहां पर उजदियों को जो है वह साथ में काम में लिया जाता है यह सारे अरजुन के पेड़ है एक लाइन में यहां पर लगाए गए है यहां कितने लोगों का जो है रहने ठहरने की वेवस्ता रहे हैं इस हवेली में 40 लोगों की वेवस्ता है और उसके अलाव हमारे पास मि यहां हमने देखा कि कुछ गुम्बद भी आकरती में दिये हुए हैं गेट भी जो है एक बड़ा सा गेट बनाया हुआ है क्या है सरीये किस रूप को आपने इसमें समाहित किया है यह केश हवेली है जो स्वास्ते सादकों का आवास है इसमें 40 वेड़ की विवस्ता है एक वी सारव यहां पर है तो एक ऐसा इस्थान जहां पर हम आकर बैट सकते हैं आराम कर सकते हैं 2-4 दिन के लिए एक हमारा नेचुरोपैथी का जो है वो ट्रीटमेंट ले सकते हैं ऐसा इस्थान है यहाँ पर कितने लोग आते हैं कैसे आते हैं यहाँ पे इसमें तो करोना काल के करण हम भरती इसमें नहीं ले रहे हैं इसमें OPD के पेशेंट आते हैं, जो दिन में आते हैं, अपना टेटमेंट लेकर के स्याम को आपी जाते हैं, जिन में उनके विश्राम करने के लिए स्थन्ध है, जहां पे आप देख रहे हैं, यह लाइबरेरी है, जिसमें आपको राश्ट्रिय साहिते मिलेगा, इसमें आपको धार्मिक साहिते मिलेगा, इसमें आपको राजनतिक साहिते भी मिलेगा, अध्यात्मिक साहिते मिलेगा, जिस तरह के जिसकी रूची हो, वो यहां से लेकर करके, यहां बेट करके दिन में आराम से स्वास्ते साध्य किसमें, स्वाध्याई कर सकते हैं, यह ट्रीटमेंट रूम है और यहां पर किस परकार से ट्रीटमेंट किया जा रहा है, वो हम जानते हैं, क्या-क्या व्यवस्ता ह पर इसके पूरी जानकरी के लिए मैं शेर करूँगा कि हमारे यहां कि आरेमोर रेसिदेंसल मेडिकिल ओपीसर डॉक्तर तिर्लोक नर्वलापको इसमें अच्छी तरह से बताएंगे रपिर अब जैसे इनका पेरालाइसिस है ज्का पेरालाइसिस का ट्रेटमेंट चल रहा है इनको जनवरी में परालाईज अटेग हुआ था तब उनका टेटमेंट चल रहा है और अभी हमारे दो टेटमेंट सेक्सेन और है तो उनके बरमे में आपको अभी चलेंके तब पर रिचे अगर होगे अभी इनका अक्सराइज चल रही है तो यह एक्सराइज कितनी देर करव अच्या जैसे एक परालाईज अटेक आज आता है तो व्यक्ति को क्या अभिशेज ध्यान रखना चाहिए और नेच्रोपैथिका अगर त्रीटमेंट लेना है तो उन्हें क्या करना चाहिए तो नेच्छोरी पितिम क्या होता है जैसे अक्सराइज हो गई मसाज होगी इस् नाइट कोन बोड़ी का कौन सा पार्ट है उसमें पैरलाईज हुआ है उस पार्ट पो रिकोवर करने के लिए अक्सराइज करवाना मसाज करवाना अर डाइट का मेंटेन करवाना आज इस अब चीज़ उसें का ट्रीटमेंट गया दाता है नेच्रोपैथिक तो यहां पर यहां विशेस रूप से वैसे सिरोधारा भी मैंने देख रहा हूं और बाकी उदर ट्रीटमेंट सेक्शनों में नेच्रोपैथि के सारे इक्विमेंट्स भी है जो इस वेदर है मिट्टी-पट्टी है मिट्टी इमरसन है कमिज जकूची हो गई यह सब सीजे उदर अभी इनके पैरों में नमनेस है यह लपेट है जो नेच्रोपैथि में कामा है तो लपेट के ऊपर रसी भी बादी हुई है यह तो इसको सपोर्टिंग के लिए है वैसे यह रहता है तो बलड का सर्कूलिशन के लिए कितनी देर रखते हैं इसको कम से कम 25 मिनट रखा जाता है इ रोज के टीटमेंट पे हैं तो क्या फाइदा मिला है आपको इस लपेट से वेरे को पांत रोज हो गया ते मैं चार मेने से दुख्य हूँ इस पहर से क्या समश्या थी समश्या थी नस्व लोग हो रही है पहले तो डाक्टर ने जैपुर शिकर में बोला कि आपके गोड़ कि स्कीन शिटी वी सब पूरी हूई जब मालूगा कि नस्व लोग हो रही है तो दो मैने तो गोड़े में खो दिया दो मैने जपर में इलाज तीन मने से चल रहा है कावेज मेरे पास लाख और पे करच कर दिये अब किसी ने बताया कि यह है तो उस ने बताया कि आप उहा चले जाओ तो चार दिन से या रहा हूँ तो फरक बड़ा है पूरा फरक बड़ा है चले फिने में भी आप नहीं तो चला खिराई नहीं जाता था अब उटकर चितिया कि सारी से चल लेता है बहुत बढ़िया है देखें यह नेचरोपैति की कुछ चीजें ऐसी हैं जो वा वो मन लगन से कर रहे हैं नहीं कोई देखता ही नहीं है बड़े बड़े में जाओ लाख और रुप्या खरच कर दो कोई सुदी नहीं लेता है यह आते ही लग जाते है अपने प्रेकाति का यही अंतर है मोडन में दूर से बात की जाती है पारंपरिक में हाथ फेर के उसका करके ऐसे बात की जाती है तो यह अपनापन तो आता ही है तो यह पनपरागत जो चिकित्सा पद्दितिया है इनको भी हमें जीवित करना पड़ेगा पुनट जीवित करना पड़ेगा और जो भी treatment लेने वाले हैं कोई नुक्सान तो है नहीं आगर treatment ले सकते हैं और उससे एक अपनापन का भाव जो है, वो महसूस होता है, तो आपको अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को तो, बहुत बढ़िया, धन्यवाद आपका अपने उद्गार आपने दिये है, तो एक आपकी जानकरी में में अभिवर्दी करतूं, आप जो मिलिटरी के कैप लगा करका है, हमारे जो दूसरे स्वास्ते सादक है, वो एक्स मिलिटरी में है, तो हम चाहते हैं, उनके अनुपवाब आप शेर करें, जी सर, बताइए कैसा, कब आया था ये आपको अटेक कब आया था, आठ जन्वरी, आठ जन्वरी, अच्छा, तो अभी जो ये करवा रहे हैं, इसे कितना फायदा लगा है? थोड़ा फायदा है, तो दर्द वर्द भी होता है या के मुझ पेसे से सुन्दी है? बहुत दर्द होता है, तो ये ट्रेट्मेंट चल लगा है, इसे कुछ लगा आपको हल्का है? किसी भी चिकसाले में जाते हैं तो रहने की व्योस्ता जो है वो बहुत आवशक होती है किस प्रकार की व्योस्ता है स्थार आपके पास रहने की डोर्मेट्री है या व्यक्तिकत या फैमिली रोम कैसे रहते हैं हमारे यहाँ पर एक तो कुटुमबक एक्षण परिवार कमरे जिसको हम कह सकते हैं, ऐसे फैमिली रूम्स हैं, जिसमें से चार कमरे जिसमें से तीन लोगों का परिवार है सकता है, और चार कमरे जिसमें दो लोगों का परिवार है सकता है, और उसके साथ में एक एक बेड उसको बढ़ाया जा सकता है, और यह सभी के सभी सा और पूर्शों के लिए एक डॉर्मेट्री इस तरह से दो हमारे पास डॉर्मेट्री है इसमें ये ट्रीट्मेंट कक्ष जो है वो शुरू होता है ये क्या है सर ये कक्ष ये जल्च किछा केंद्र है और ये महिलाओं के लिए है और ऐसा ही पूर्शों के लिए जैसे मैंने का उपयोग है एनिद्रा, उल्जन, माइगरेन, उचरक्तपचा, इसनायुदरूबल्य, अवसाद, ता शरीर की पीड़ा, यह सब में यह उपयोगी है, जिसमें गरम उठंडे पाने से व्यक्ति को इसनान करवाते हैं, जी, तब इसनान जो है, फुल बोडी बाद इसको कहते है और उसके पास में जो है, यह आप देखेंगे, सर्वाइकल, स्पॉंडलेस, लिस्ट ड्रोप, कलाई के जोड़ों का दर्द, संदी दो, सोद, दमा, फ्रोजन सोल्डर, इस तरह के यह भाप दी जाती है, इसके इंदर में हातों और पाउं को, जी, यह दूसरा जो किंदर ह डेकरें, यह Spitन बात और हिप बात है, इसका उपयोग आप देख रहे हैं, यह पाचन संस्तान समंधी रोगों में, माशिक दर्म, स्तरी समंधी रोगों में, कब्ज, मोटापा, इसनाई दूरूबुले, मदुमे, गुर्दा समंधी रोगों में, यह उपयोगी है, इसमें ह हम गरम उठंडे पाने के धार देते हैं जिस इस्तान परस躁 नहीं हैं उससे इसको निया जाता है यह भापिष्णछन जिसको स्टीम बात कहते हैं अभंगिस्थन driver में हभंगिश्ण अभंग करते हैं अभेंग के बाद में और अभ्याद आप नेच्रोपेथी का सेंटर तो एक काम आदमी के लिए बहुत ही पढ़िया है उसको नेचर के नजदीक लाने का सेंटर होता है तो यहां पर सारा नेचर और पंचकर्म ऐसा ही कारे है यह विशेज भाप इसनानकक्स है जिसको पूरे शरीर को भाप नहीं देनी है किसी कारण से कोई अलर्जी और दूसरी प्रेशन यहों इस पेसिफिक पार्ट पर दिनी रहती है तो उस स्वास्ते सादक को यहां ला करके उसमें भाब दिजाती है तो यहां से आगे यह अभ्यां के लिए इस्थान होगा तो आप देखें कि यह नेच्रोपेथी सेंटर की हम विजिट आपको इसलिए करा रहे हैं कि आपको एक आइडिया भी लगे कि जहां भी हम कुछ ट्रीट्मेंट लेने जाते हैं तो वहां की संपूर्ण जानकारी हमें हो उसका पता हो कैसा क्या है ऋर अभंग इसनान की चिकिच्चा के पाश्चात अभी अगली जगह ने यह चिकिच्चा की. यह मिट्टी से हम लोग ऊपचार करते हैं कि यह उनको लिटा करके। शरीर के आवशक्ता हो वह मिट्टी का अलेप कहा जाता है या पूरे शरीर को मिट्डी का लेप किया जाता है, ये मर्दा इस्तान की जगह है, और उसके पश्चा जो है, ये शरीर सुद्धी की जगह है, जिसमे एनिमा है, इस्टिम, एनिमा के अलावा जकुजी है, हमारी ये विशेस्त है कि समवन्यत या प्राकृतिक जकित्सा में ये ही विवस्ता है जगती है, हमने इसको अल्ट्रा मोडन रूप देने का परियाज किया है, जो हम होटलों में और रिसोर्ट में देखते हैं, वो भी सुद्धा यहां पर उपलबद आप देखेंगे, जकुजी हमारे पास में है, इस महिला जिकित्सा कक्ष में है, कुछ रोगियों को वो नहीं दे सकते हैं, उसको इसमें रखा जाता है, और दूसरों जिसको पानी का प्रेसर स्पेसिफिक इस्तान पे देना है, उसके लिए भी जकुजी उप्योगी है, सबसे बड़ी बात है कि इतनी बड़ी थकान हो, अवसाद हो, इसमें वेक्तिय दी आधी हर्म कर लिए पानी में तो पूरी तरह से फ्रेस हो जाता है, पानी का प्लड़ पनी का इस बड़श्यूलेशन रिर के जाता है कि आदし भी जाता है, पानी का सब्सक्क्रेंग का फ्रेस वीए, पानी काो मईinea समे विसके ठीव में निचरो पेट हो जाता है, और ऐने चीजे साफ होनी है तो यह एक जो है पूरा नेचरोपेथी सेंटर का हमने आपको टीटमेंट जो हिस्सा है वो दिखाया है और यहां से आगे कुछ इनोंने कुछ छोटे-छोटे नवाचार भी कर रखे हैं जैसे जोपने नुमा आकरती बनाना कुछ गोबर से लेव करके और यहां जो है एक family है वो पूरी इस व्यावस्ता को संबालती है और सभी जो गाएं उनकी सिवा करती है तो यहां किस परकार की गाएं है कुनसी है यह ऑपने पास var Whileunda नागोरी भी है जेकोंदर सिगाय है यह नागोरी गाय गाया है एकोना साफेद होती है विरू संदर होती है अलागी दूद जो है वो आट-दस लिटरी होता है शायद इनका नहीं आट-दस लिटरी भी नहीं होता है उनका बहुत कम दूद होता है कम दूद होता है जो होता हो भी अपने बच्डिया बच्ड़ी को पिलाते है इनका जो इस्पेशलिस्ट है आपने बच्षडी को पाते इसके बच्षडी बच्षडी जो आप देखेंगे ना आप देखेंगे इसके बच्षडी बच्षडी जो आप देखेंगे इसके बच्षडी बच्षडी जो आप देखेंगे इसके बच्षडी बच्षडी जो आप देखेंगे इसके बच्षडी इसो काम करते हैं, उबहुत बढ़िया की व्यवस्ताइः कैसे चलती हैं क्या परीवार का। यह उसकी पतनी है, इनके तीन बच्चे हैं, उड़े चोटे पहरे पहरे, सब मिलकर के काम करते हैं, सुबह से रात तक यह परिवार लगा रहता है, और हमने इस तरह से विवस्ता की है, इसको आप देखेंगे, यह गायों के रहने का आवास है, इसके एकदम सामने उपर, पह केंद्र हमारा है, इस तरह से दोनों तरफ बाड़े हैं, जहां घाया खुली रहती है, इस पर खुंटे का कंसेप्ट नहीं है, काम होता है, उश्तिसमेन को बांदा जाता है, बाकि हर समय घाया खुली रहती हैं सब, एक दूसरे के साथ में. तो ये नंदिनी गोशाला के बारे में आपको कुछ बाते बताई और इसी प्रकार पूरे प्राकरती चिक्सा के अंदर में हम आपका प्रवन करवाते रहें विजिट हमने आपको इश्वर स्टी प्राकरजी साले में करवाई है और भाई साथ हमारे साथ है पूरी परीचे इन्होंने पूरा इसकारिक्रम का दिया है और होस्पिटल में जो हम घूमे हैं तो सारी चीजों को आपको ग्यान भी हो गया होगा कि किस परकार यहां आया जा सकता है रहा जा सकता है अब थोड़ा सा परीचे ले लें कि कोई व्यक्ति अगर आना चाहे तो कैसे संपर करेगा दूसरा यहां पर इनके यह जो जिस कक्ष में हम बैठे हैं यह गोबर का लेव है सारा और इसके उपर कुछ मांड़ने जो होते हैं वो बनाए हुए है बड इस माहोल को अगर एक आम आदमी पराप्त करना चाहें तो कैसे आ सकता है क्या मोसम रहता है किस प्रकार क्या बाते ध्यार रखने चाहिए यह पराकरतिक चिकित्षा केंदर में डिसंबर और जनवरी यह दो मेने ठंड में परेशा नी रती है उसको छोड़ करके साल के दस म मेने में कभी भी या करके यह इस वातावरन का आनन्द लिया जा सकता है लग बग क्या सून कर रहता है अगर कोई वेक्ति आता है यह यहां आने के लिए सबसे पहले उनको ओलनाई रजिस्टर्शन करना रहता है जिसमें हमारी जो वेबसाइट है इस्वरसश्टी.org उस प दिन के लिए उस स्वास्ते सादक के लिए अलग-अलग सुलक हैं यह वो डोरमेटरी में रहना चाहें तो ग्यारा सो रुपया पर डे पर पर सन उसमें रहना भोजन ट्रीटमेंट सब कुछ आ गया है यह उनके साथ में वेक्ति आता है तो उसमें उनका केवल साथ सो सकते हैं और साथ के वेक्ति भी जो सुबह की मसाज वगरा है वो सामने ट्रीटमेंट ले सकते हैं विशेज छोड़ करके दूसरा यहां पर कुटूम्ब कक्स हैं उसमें एकीस सो रुपिया पर डे पर पर सन है उनका अलग ट्रीटमेंट सेक्शन है और उसमें अलग से हैं तो फिर उनको तीन हजार रुपिया होता है एक हपता का वो ट्रीटमेंट का पैकेज रहता है और यह कोई व्यक्ति दीश में जाना चाहें तो उसमें कोई विशेश बात नहीं हमने जो कुछ तयारी की रहती है उनको ट्रीटमेंट के लिए उसके लिए आमने सुलकम पर्डे का सो रुपे काट करके उनको रेटन कर देते हैं अच्छे यह ओनलाइन पहले ही जमा करना पड़ता है यह ओनलाइन जमा करना पड़ता है और उसमें डोकुमेंट्स क्या-क्या चाहिए डोकुमेंट्स केवल आधार कार्ड चाहिए और उसके अलावा उनकी जो case history है बीमारी की, वो document उनको देने पड़ते हैं और वो साथ में भी लेकर के आ सकते हैं आवशक नहीं उनको ओनलाइन देने के लिए तो और क्या विशेस बात है जो यहां की आप बताना चाहें और कोई परीचे के लिए उसमें बताना है यहां पर आने के लिए आवशक नहीं कि हम स्वास्ते सादक ही हों हम केवल सादक भी यहां सकते हैं हम परकृति की साधना करने के लिए भी यहां सकते हैं और आज की अधुनिक भास्षा में एदियम इसको कहें तो आप विलेज टूरिज्म के लिए टूरिस्ट बनकर भी यहा आ सकते हैं और आप agriculture tourism के लिए भी यहां आ सकते हैं जरूरी नहीं कि आप बिमार होने की प्रतिक्षा करें आप बिमार नहीं हो इसके लिए भी आप इस वर सर्ष्टी में आ सकते हैं यदि आप साल में दो बार साथ साथ दिनियां आते हैं तो हम आपके पूरे शरीर की oiling ग्र प्राकर्तिक चिकिसा के बारे में कुछ जानकारिया पहुंचे और आप समझें कि ये व्याधियां जो हैं बहुत सारी व्याधियां हम लोग केवल प्रकृति के साथ नजदीक रहकर प्रकृति के द्वारा ही उसको ठीक कर सकते हैं और फिर अगर वो बिमारी नहीं ठीक होत तो फिर मोडन ची किसा पद्दितिया तो हमारे पास है ही हम वहां तो ट्रीटमेंट ले ही सकते हैं लेकिन ये एक शुरुवात ही हमारी शुरुवात जो है वो हो सकती है बहुत बहुत धन्यवाद वही सब आपने बहुत अच्छी जानकारिया दी है और इसी प्रकार हम टीवी के लिए नमस्कार